Hey guys, welcome back to the channel. Hope you guys are doing great. तो जैसा कि आप देख सकते हैं आज की जो हमारी वीडियो है वो एक mining rig से रिलेटेड होने वाली है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आज का टॉपिक वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि आज की जो वीडियो है उसमें हम लोग ये देखेंगे कि mining rig कैसे बनता है, इसमें जो पार्ट्स यूज़ होते हैं वो बेसिक पार्ट्स कौन से हैं और इनको कैसे बना सकते हैं, आप खुद अपने घर में आराम से इसकी कैसी सेटिंग कर सकते हैं। एक बिल्कुल बेसिक विंडोज़ के ऊपर एक mining rig का सेटअप करने वाले हैं आज हम claymore miner के साथ। तो काफ़ी लोग इसको लिनक्स जैसे ओएस पर प्रेफर करते हैं, लेकिन मैं आज विंडोज़ पर दिखाने वाला हूं क्योंकि आप लोग जो हैं वो ज़्यादातर लोग विंडोज़ से ज़्यादा फेमिलियर होते हैं बजाय के दूसरे ओएस के निस्बत। तो आज मैं विंडोज़ के ऊपर एक सिंपल सी बेसिक सेटिंग्स के साथ आपको mining rig सेटअप करके दिखाने वाला हूँ। तो इसमें हम लोग माइनिंग कैसे होती है, माइनिंग होती क्या है और माइनिंग से कितना प्रॉफिट बनता है वो सब डिस्कस नहीं करेंगे। अगर आप लोग चाहते हैं उस पर भी वीडियो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उस पर बनाने की कोशिश करूंगा। आज की जो वीडियो है उसमें हम लोग सिर्फ एक रिग तैयार करने वाले हैं और इसको ऑपरेशनल करने वाले हैं claymore miner के साथ। तो चलें बगैर किसी देर के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ करें ताकि आप मज़ीद ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ को मिस ना कर सकें। mining rig बनाने के लिए आपको जो सबसे पहले जिस चीज़ की ज़रूरत है वो एक फ्रेम है जिस पर आप अपनी सारे पार्ट्स को ऑर्गेनाइज करेंगे। यहाँ पर नीचे आप इसमें अपना मदरबोर्ड, पावर सप्लाई वगैरह रख सकते हैं और ऊपर जीपीयूज लगा सकते हैं इसके। तो ये बिल्कुल एक्यूरेट मेजरमेंट का बना हुआ आपको मार्केट से रेडीमेड दो हज़ार रुपये तक मिल जाता है। आप खुद बनाएं तो शायद सस्ता मिल जाए, लेकिन एक्यूरेट मेजरमेंट्स की वजह से दो हज़ार रुपये में मेरे ख्याल है कि ठीक है इसकी प्राइस। और ये ज़रूरी है अगर आप एक से ज़्यादा जी पी यूज़ करना चाहते हैं, क्योंकि पीसी केस में तो आप इतने जी पी यूज़ प्लेस नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आप छः से सात जी पी यूज़ यहाँ पर प्लेस कर सकते हैं अच्छे डिस्टेंस पर, जिस पे जी पी यूज़ में एयर फ्लो भी रहे। तो ये सबसे पहला पार्ट है जो कि बिल्ड बनाने के लिए हमें चाहिए होता है। जो नेक्स्ट चीज़ है मेरे पास वो मदरबोर्ड है जो मैं इस रिग में यूज़ करने वाला हूँ। ये मैक्सन का B eighty five B T C motherboard है। इस पर आप देख सकते हैं कि छः जी पी यूज़ हम लगा सकते हैं राइज़र्स के साथ और तीन जी पी यूज़ जो हैं वो बगैर राइज़र्स के इस पर लग सकते हैं। और इसके साथ जो प्रोसेसर मैंने इस मदरबोर्ड पर लगाया हुआ है वो एक नॉर्मल सा पेंटियम का प्रोसेसर लगाया हुआ है जो कि आपको तकरीबन हज़ार पंद्रह सौ रुपये मिल जाता है। और जो ये बोर्ड है ये तकरीबन पंद्रह हज़ार रुपये में आपको मिल जाता है। तो सोलह हज़ार से सत्रह हज़ार के बीच में ये पूरा कम्बो आपका मदरबोर्ड और प्रोसेसर का बन जाता है mining rig के लिए। और साथ हम मैंने इसमें एक फोर जी बी की रैम लगाई हुई है। फोर जी बी की रैम एनफ है अगर आपके दो तीन जी पी यूज़ हैं। अगर छः जी पी यूज़ हैं तो रिकमेंडेड ये होगा कि आप दो स्टिक्स लगा लें, लेकिन एक से भी आपका गुजारा हो जाएगा। तो ये मदरबोर्ड मैं इस रिग में यूज़ करने वाला हूँ। और जो इसमें जी पी यू की आउटपुट है वो मैं यहाँ से वी जी ए से लेने वाला हूँ। तो अब हम नेक्स्ट पार्ट को देखते हैं।
तो इस रिग में मैं दो तरह की पावर सप्लाई यूज़ करने वाला हूँ। पहली पावर सप्लाई जो है वो हमारी नॉर्मल पीसी वाली पावर सप्लाई है, जो कि मैंने 300 वाट में ली है। ये आपको आराम से हज़ार पंद्रह सौ की मिल सकती है। बिल्कुल सिंपल पावर सप्लाई है। ये लो वोल्टेज की इसलिए है क्योंकि मैं इसे किसी जीपीयू या राइज़र को पावर नहीं करने वाला हूँ। इससे मैं सिंपली मदरबोर्ड को पावर दूंगा, जो कि हमारी विंडोज़ चलाने के लिए यूज़ होगा, माइनिंग के लिए नहीं। तो सिर्फ मदरबोर्ड के लिए मैं ये वाली पावर सप्लाई को यूज़ करूँगा। जहाँ बात होगी जीपीयूज़ और राइज़र को पावर करने के लिए, वहाँ मैं ये सप्लाई यूज़ करूँगा। ये सर्वर की पावर सप्लाई है 1200 वाट की एचपी की, जो कि मेरी तरफ से बहुत ज़्यादा रिकमेंडेड है माइनिंग के लिए। मैंने दूसरी पावर सप्लाईज भी यूज़ की हैं, जिस तरह के हम पीसी की पावर सप्लाईज को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उनसे मेरा एक्सपीरियंस इतना अच्छा नहीं रहा, वो उतनी कंटिन्यूस पावर नहीं दे पाती। और कुछ लोग ये गलती करते हैं कि वो चीप पावर सप्लाई यूज़ कर लेते हैं ब्रॉन्ज में, या अगर आप ये वाली सप्लाई यूज़ करना चाहते हैं तो मैं आप लोगों को लाजमी रिकमेंड करूँगा कि उसको आप लोग एटलीस्ट गोल्ड के लेवल की पावर सप्लाई यूज़ करें। दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं ये करने वाला हूँ कि आप अपने जीपीयूज़ को अगर पावर करते हैं यहाँ से 12 वोल्ट की पावर, तो आप राइज़र्स को भी पावर यहीं से करें, 12 वोल्ट की पावर दें। आप साटा की या आईडी के कनेक्शन यूज़ ना करें। जिस तरह कि मेरे पास ये राइज़र है जो आपको मदरबोर्ड से ऊपर लगाते हैं आप, फ्रेम के ऊपर जीपीयू इसके ऊपर लगता है। इसमें हमारे पास पावर की ऑप्शन जो है वो 12 वोल्ट वाली भी होती है, उसके अलावा साटा या आईडी की ऑप्शन भी होती है। तो साटा और आईडी बिल्कुल मत यूज़ करें, बिल्कुल रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि राइज़र ने जितनी पावर ड्रॉ करनी होती है वो साटा या आईडी के लिमिट से ज़्यादा है। तो इसके लिए भी ज़रूरी है कि हम 12 वोल्ट वाली ही जीपीयू वाली पीसीआई ही यूज़ करें पावर देने के लिए। तो इसलिए ये वाली सप्लाई बेहतरीन है, क्योंकि इसमें हमारे पास काफ़ी ज़्यादा पोर्ट्स होती हैं। इसमें हमारे पास 10 वाली भी आती है, 12 वाली भी आती है और 15 वाली भी आती है। तो मैं डेफिनेटली आप लोगों को रिकमेंड करता हूँ ये वाली पावर सप्लाई से जीपीयूज़ और राइजर्स को पावर करें। एक तो ये कंटिन्यूस पावर देती है, हाँ थोड़ी नॉइसी है ये, लेकिन ये एक सप्लाई आपके छः जीपीयूज़ को आराम से पावर कर सकती है, आपके राइजर्स को पावर कर सकती है, और आपको क्या चाहिए। जो सर्वर की पावर सप्लाई है हमारे पास, इसकी प्राइस तकरीबन मार्केट में बारह हज़ार रुपये है और इसके साथ हमें छः ऐसी केबल्स मिल जाती हैं पीसीआई केबल्स, जिनसे हम राइज़र या उसको जीपीयू को पावर करना चाहते हैं। और अगर आप इस तरह की सेपरेट केबल्स चाहते हैं तो तकरीबन 600 से 800 में आपको इस तरह की सेपरेट केबल भी मिल जाती है। वैसे तो प्राइस थोड़ी ज़्यादा है केबल की, लेकिन डिमांड ज़्यादा होने की वजह से इसकी प्राइस हाई हो चुकी है। तो नेक्स्ट जो हमारे पास पार्ट है वो ग्राफिक्स कार्ड है, जो कि mining rig का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि माइनिंग इसी पर ही होनी होती है। तो मैं इसमें दो तरह के जीपीयू यूज़ करने वाला हूँ। एक तो Gtx 1660 super, जो कि काफ़ी ही अच्छा जीपीयू है, जो कि एक अच्छा हैश रेट दे देता है, इसके टेम्परेचर्स भी ज़्यादा नहीं जाते, पावर ड्रॉ भी कम है। और निविडिया के जीपीयूज़ मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ एएमडी की निस्बत, क्योंकि इनकी सेटिंग्स वगैरह करनी आसान है। जो दूसरा जीपीयू मैं लगाने वाला हूँ वो हमारे पास Rtx 3070 है, ये भी बहुत अच्छा जीपीयू है। ये 130 वाट की कंजम्पशन पे हमें बहुत अच्छा 60 से ऊपर हैश रेट ये दे देता है। तो ये दो जीपीयूज़ हैं जो मैं यूज़ करने वाला हूँ। मैं आपको इनकी ऑप्टिमल सेटिंग्स भी दिखाऊंगा, मैं claymore miner में क्या करता हूँ। तो चलें अब हम बिल्ड रिग बिल्ड करने की तरफ चलते हैं।
अब विंडोज़ के लिए मैं इसमें यूज़ करने वाला हूँ एक बायोस्टार की SSD जो कि सिर्फ वन ट्वेंटी जी बी है, क्योंकि खाली विंडोज़ की ही इसमें ज़रूरत है या फिर एक miner की, उसके लिए हमारे लिए forty fifty G B enough है। मैं इसमें SSD यूज़ करने वाला हूँ, आप एक छोटी सी हार्ड डिस्क भी यूज़ कर सकते हैं, इवन आप एक बूटेबल यूएसबी बनाकर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं SSD को प्रेफर करता हूँ इसकी स्पीड की वजह से और इसकी लाइफ की वजह से। और जो हमारे पास जीपीयू राइज़र है जो मैंने आपको बताया, बोर्ड में हम प्लग करते हैं और इसके ऊपर जीपीयू लगाते हैं, इसको फ्रेम के ऊपर रखकर, ये तकरीबन पंद्रह सौ रुपये का हमें मिलता है राइज़र। तो यहाँ पे मैं मदरबोर्ड को mining rig पर लगा चुका हूँ। आप देख सकते हैं कि राइजर्स का एक एंड जो है वो मैंने पीसीआई स्लॉट में लगाया है, यहाँ पर दूसरा एंड जो है वो ऊपर राइज़र में लगेगा, वो भी मैं अभी आपको क्लोज दिखाता हूँ। दूसरा मेरे पास यहाँ पर जो ये वाली सप्लाई है छोटी, इससे मैंने मदरबोर्ड को पावर दी है ट्वेंटी फोर एटी एक्स के साथ। और दूसरा यहाँ पर मैं SSD कनेक्ट कर चुका हूँ जिसमें मैं विंडोज़ इंस्टॉल कर चुका हूँ। और अब हमारा जो रिग है वो माइनिंग के लिए रेडी है। अगर आप यहाँ देख सकें तो मैं जी पी यूज़ यहाँ पर लगा चुका हूँ फ्रेम पर राइजर्स के ऊपर। और मैंने आपको अब जिस तरह के बताया था, मैंने सर्वर वाली पावर सप्लाई के साथ इसको जीपीयू को और राइज़र को पावर दी है। एक दफ़ा मैं आपको राइज़र रेफरेंस के लिए ये वाला दिखा देता हूँ कि ये पीसीआई स्लॉट होती है, ये राइज़र इस तरह से इसके ऊपर हम प्लेस करते हैं फ्रेम के ऊपर और यहाँ पर जीपीयू लगता है पीसीआई स्लॉट में। और जो ये वाली स्लॉट है हमारे पास, ये रेड वायर हमारी मदरबोर्ड पर कनेक्ट होती है और दूसरी वायर हम यहाँ पर राइज़र के साथ लगाते हैं और यहाँ से हम इसको पावर दे सकते हैं राइज़र को अपनी 1200 वाट वाली सप्लाई के साथ, जो कि बिल्कुल सेफ़ है। और इस तरफ जिस तरह मैंने आपको बताया, हमें आईडी वाली स्लॉट दी गई है, इस पर लगाना रिकमेंडेड नहीं है राइज़र को। तो अब ये जीपीयूज़ मेरे यहाँ पर लग चुके हैं और ये बिल्कुल माइनिंग के लिए रेडी हैं। मैंने इनके जीपीयूज़ को भी पावर दे दी है, राइज़र को भी पावर दे दी है। और अगर आप इसकी दूसरी तरफ से देख सकें, अगर आप इस तरफ से देख सकें तो मैंने यहाँ पर फोर फैन इंस्टॉल किए हैं फ्रेम के इस तरफ, ताकि मेरा जो जीपीयूज़ का एयर फ्लो है वो अच्छा रहे, इसके अंदर हॉट एयर ट्रैप ना हो और साथ साथ निकल सके। इन फैंस को पावर आप एक सेपरेट पावर सप्लाई के साथ भी देख सकते हैं। जो मैंने किया है वो ये किया है कि जो मेरी मदरबोर्ड के साथ जो मैंने छोटी सप्लाई लगाई है उनसे इनको पावर दी है ताकि ये एक अच्छा एयर फ्लो बना दें। और अगर एयर कंडीशनर वगैरह आप नहीं यूज़ करते तो काफ़ी बेहतर एयर फ्लो ये उसको दे सकता है। रिग के इस तरफ मैंने एक बटन इंस्टॉल किया है जिससे मैं इसको ऑन कर सकूँ, जिस तरह के हमारे पीसी केसेस में होता है। आपको पता है कि बोर्ड के यहाँ पर हमारे पास पिन होती है जिनको अगर हम मिलाएं तो पीसी स्टार्ट हो जाता है। तो मैंने ये एक बटन खुद रेडी किया है। ये बटन आपको मार्केट से इजीली मिल सकता है। ये मैंने एक बाइक की स्पेयर पार्ट्स वाली शॉप से ख़रीदा है और मैंने इसको यहाँ से कनेक्ट करके एक स्टार्ट करने के लिए बटन दबाया है। तो अब जो है हमारा बिल्ड रेडी है माइनिंग के लिए। तो अब मैं आपको इसको प्लग इन करके स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ दिखाऊंगा जो मैं बेसिक सेटिंग्स करता हूँ विंडोज़ में माइनिंग के लिए, इसको किस तरह से हम ऑटो स्टार्ट पर रखेंगे और उसके अलावा माइनिंग की जो सेटिंग्स हैं claymore miner की, किस तरह से हम इन जीपीयूज़ को ऑप्टिमाइज़ करेंगे कि हमें बेस्ट हैश रेट दें, वो भी मिनिमम पावर कंजप्शन के साथ और इनके टेम्परेचर्स भी कंट्रोल रहें।
और उसके साथ साथ मैं एक आप लोगों को एडवाइस देना चाहता हूँ कि जो आप लोग पावर केबल्स यूज़ करें इसके साथ वो लाजमी ब्रांडेड पावर सप्लाईज वाली केबल यूज़ करें, क्योंकि जो नॉर्मल केबल है हमारी लोकल उनकी वायर क्वालिटी अच्छी नहीं होती और वो कांस्टेंट जो है वो इतने वोल्टेज की कंजप्शन नहीं बर्दाश्त कर सकी और मेल्ट हो जाती हैं। तो पावर केबल्स लाजमी अच्छी यूज़ करें और उसके अलावा जी पी यूज़ की जो फ़ैन की स्पीड है आप उनको भी तेज़ रखें, क्योंकि खुदा ना खास्ता अगर फ़ैन ख़राब हो भी जाता है तो वो हज़ार रुपये का या पंद्रह सौ रुपये का नया मिल जाता है, लेकिन अगर एक जीपीयू ख़राब हो जाता है तो वो आप हिसाब लगा सकते हैं कि वो कितना महंगा आता है।
सो गाइज़, Hardware Part के बाद अब हम Software Part की तरफ चलते हैं। तो मैं यहाँ एज्यूम करूँगा कि आप विंडोज़ इंस्टॉल कर चुके हैं और उसके बाद जो हमें सेटिंग्स करनी है मैं उनकी तरफ चलता हूँ। तो सबसे पहले जो हमें अपने पीसी में सेटिंग्स करनी है उनकी तरफ से चलते हैं। तो आ, सबसे पहले आपको यहाँ पर सर्च करना होगा एडवांस सिस्टम सेटिंग्स, और ये आप एडवांस सिस्टम सेटिंग्स में आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको एडवांस के टैब में परफॉर्मेंस की ऑप्शन मिलेगी, इसकी सेटिंग्स में जाना है आपने। आगे आपको फिर एडवांस के टैब में वर्चुअल मेमोरी की ऑप्शन मिलेगी, तो आपने इसको चेंज करना है और ऑटोमेटिकली को अनटिक करके आपने कस्टम साइज़ पर टिक करना है। और मैं सजेस्ट करूँगा कि आप यहाँ पर सिक्सटी फोर थाउजेंड की वैल्यू डाल दें, सिक्सटी फोर थाउजेंड एम बी की, तो आपके सिक्स जी पी यूज़ ईजिली इस वैल्यू पर माइन हो सकते हैं। आप इसको सेट कर दें और इसके बाद आपको एक दफ़ा पीसी को रीस्टार्ट करना पड़ेगा, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा पहले आप एक दफ़ा सारी सेटिंग्स कर लें, उसके बाद पीसी को रीस्टार्ट करें। तो ये हमारी सबसे पहली सेटिंग्स थी। दूसरा इसके बाद जो हमें करना है वो claymore miner को डाउनलोड करना है, जो कि मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ और इसका लिंक मैं आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा ताकि आप लोग इजीली इसको डाउनलोड कर सकें। और जब आप इसको डाउनलोड करके एक्सट्रैक्ट करेंगे तो आपके पास इस तरह की फ़ाइल्स आ जाएंगी आपके सामने, और इसमें आपके पास काफ़ी ज़्यादा बैड फाइल्स होंगी। मैं आपको कहूँगा आप किसी एक को पिक कर लें, इसका नेम चेंज कर लें ताकि आपको याद रहे। इस तरह मैंने इसका नेम वन कर दिया है और फिर आप इसको एडिट करें तो आपके पास एक नोट पैड में ऐसी फ़ाइल खुल जाएगी जिसके अंदर इस तरह की कमांड्स आपको नज़र आएंगी। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप ये वाली जो फ़ाइल है ये ढूंढेंगे इसके फ़ोल्डर में claymore के, तो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ये देखें, ये हमारे पास ये वाली फ़ाइल है, तो इसकी आप प्रॉपर्टीज़ में जाएं और इसकी लोकेशन को आप कॉपी कर लें और उसके बाद दोबारा आप अपनी नोट पैड वाली फ़ाइल में जाएं और ये लोकेशन इससे पहले पेस्ट करके और एक स्लैश यहाँ पर डाल दें ताकि आपकी डायरेक्टरी बन जाए। इस एप्लीकेशन की जो लोकेशन है वो यहाँ पर आप डाल दें। नेक्स्ट चीज़ जो हमारे पास इसमें है वो हमारे पास pool की ऑप्शन है। तो जो pool की ऑप्शन है वो मैं टू माइनस का pool आप लोगों को सजेस्ट करूँगा, क्योंकि मेरे हिसाब से वो बेहतरीन है, किसी किस्म की हमें प्रॉब्लम नहीं होती इसमें। तो टू माइनस डॉट कॉम वाला जो pool है हम यहाँ से वो देखते हैं और यहाँ पर हम यहाँ पर आपको इथीरियम का pool ढूंढना है और ये देखें ये रहा इथीरियम का। आप इथीरियम को यहाँ पर क्लिक करें और इसके बाद यहाँ पर आपको एड्रेस मिल जाएंगे pool के डालने के लिए। तो आपने एशिया वाला pool सिलेक्ट करना है यहाँ पर।
तो उससे ये है कि आपकी पिंग कम आएगी और आप इसको क्लिक करेंगे, ये देखें ये हमारे पास सामने तीन पूल्स आ गए हैं। तो मैं आपको करूँगा क्योंकि हम पाकिस्तान में हैं, अगर आप जहाँ से आप बिलोंग करते हैं आप वो वाला कर सकते हैं। एशिया में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मेरी लोकेशन पाकिस्तान है तो मैं एशिया वाला कॉपी करूँगा pool और मैं यहाँ पर pool की जगह पर ये पेस्ट कर दूँगा। और एक और बात मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो हमें सारी कमांड्स हैं, अगर आपको नहीं पता कि कौन सी कमांड किस चीज़ की है तो आपको यहाँ पर claymore वाले फोल्डर में जो हमने एक्सट्रैक्ट किया आपको एक रीड मी मिल जाएगा जिसके अंदर ये सारी कमांड्स आपको मिल जाएंगी। और एक बहुत अच्छी गाइड है ये, आप इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं, जो कि मैं लाजमी रिकमेंड करूँगा आपको। सारी यहाँ पर कमांड्स के मतलब पता चल जाएंगे कौन से कमांड से क्या हमें वैल्यू सेट करनी चाहिए और उसका मतलब है क्या। और अब नेक्स्ट जो कमांड है हमारे पास वो वॉलेट की है। तो आप, मैं आपको सजेस्ट करूँगा बाइनांस के ऊपर एक अकाउंट बनाएं और इसके वॉलेट में जाकर आप फिएट एंड स्पॉट में जाएं तो आपके पास ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पे आपने डिपॉजिट में जाना है और आपने यहाँ पर इथेरियम को सिलेक्ट करना है। ये वाज़ेह है कि मैं इथेरियम mining कर रहा हूँ इसलिए मैं इथेरियम को सिलेक्ट कर रहा हूँ और आपने नेटवर्क को इथेरियम ई आर सी ट्वेंटी वाला सिलेक्ट करना है। आपके पास एक एड्रेस आ जाएगा जो आपने कॉपी करना है और ये वाला एड्रेस आपने इस वॉलेट की जगह यहाँ पर पेस्ट कर देना है ताकि जो इथेरियम माइन हो रहा है वो आपके वॉलेट में जाए, ना कि किसी और के। उसके बाद ये हमारे पास आगे कमांड्स हैं और इनको भी अभी हम सेट करते हैं। और उसके, उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, हम यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा कमांड्स ऐड करेंगे जो कि हमारे जीपीयू से रिलेटेड होंगी कि निविडिया के जो जीपीयूज़ हैं वो नॉर्मली अच्छा परफॉर्म करते हैं जब हम उन्हें थोड़ा सा उनकी जो कोर क्लॉक है उसको अंडर वोल्ट करते हैं और जो उसकी मेमोरी क्लॉक है उसको ओवर क्लॉक करते हैं, तब निविडिया के जीपीयूज़ अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं हमें। आगे के पार्ट के लिए मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप जीपीयू की सेटिंग्स करने से पहले जीपीयू के ड्राइवर्स इंस्टॉल कर लें। अगर आपके पास निविडिया है तो आप निविडिया के सिंपल ड्राइवर्स इंस्टॉल कर लें विदाउट जी फोर्स एक्सपीरियंस के। और अगर आपके पास ए एम डी के जी पी यूज़ हैं तो आप ए एम डी के ब्लॉकचेन ड्राइवर इंस्टॉल कर लें। अगर आप ब्लॉकचेन ड्राइवर्स इंस्टॉल नहीं करते तो आपको ए एम डी की सेटिंग्स में जाकर उसको ग्राफिक्स मोड से हटा के कंप्यूट मोड में करना पड़ेगा ताकि आप बेहतर mining परफॉर्मेंस और फुल मैक्सिमम हैश रेट को अचीव कर सकें। तो यहाँ पर एक बात मैं और ऐड करना चाहता हूँ कि अगर आपके पास मल्टीपल रिग्स हैं तो आप इस वॉलेट के बाद rig one dot rig one डाल सकते हैं। इससे आपको पता चल जाएगा आपके कौन कौन से रिग एक्टिव हैं और वो आपके जो pool है उसमें आपको शो हो जाएगा। यहाँ मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप यहाँ पर एक और कमांड डाल दें जो कि है हमारे पास ई वर्कर claymore. ये कुछ केसेस में ज़रूरी होती है, कुछ केसेस में नहीं होती, तो ये वाली कमांड आप यहाँ पर डेफिनेटली डालें। और उसके बाद जो हम यहाँ पर करेंगे वो हम यहाँ पर जी पी यूज़ की सेटिंग्स करेंगे। और मैं इससे पहले आपको कहूँगा कि एक दफ़ा अपना miner रन करके देख लें आपके आपके जो जी पी यूज़ हैं वो कौन से नंबर पर कौन सा जी पी यू है, ताकि आप उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पर सेटिंग कर सकें। तो हम सेटिंग की स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो मैं है यहाँ पर वो पावर की सेटिंग्स करूँगा और पावर की सेटिंग्स करने से जो है वो जी पी यू कम पावर लेता है, अपने फुल वाटेज पर नहीं चलता। हमें जितनी रिक्वायर्ड है हम यहाँ पर उतनी ही यूज़ करेंगे। उसका फ़ायदा ये है हमारे लिए कि जी पी यू ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम नहीं करता तो वो ज़्यादा गर्म नहीं होता। तो मेरा जो सेटअप है उसमें सबसे पहले जो मेरे पास हैं दो R T X thirty seventy हैं, उसके बाद G T X sixteen sixty super है। तो मैं यहाँ पर कमांड डालूँगा जो मेरे पास R T X thirty seventy है उसके लिए पावर लिमिट मैं माइनस फोर्टी फाइव लगाता हूँ, यानी सिक्सटी परसेंट पावर पे मैं उसको चलाता हूँ। इससे वो वन थर्टी वाट पर चलता है हमारे पास, जो कि बहुत अच्छी इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन है। और जो G T X sixteen sixty super है उसके लिए मैं यहाँ पर minus thirty five percent power limit use करता हूँ। और इस बात को आप देख सकें अगर यहाँ पर कि मैंने आ, मेरे पास जो पहले दो जी पी यूज़ हैं उनको मैंने आ, पहले थर्टी सेवेंटी की पहले लिखी है और कॉमा से उनको सेपरेट किया है। इस तरह आप जी पी यू के नंबर के हिसाब से कॉमास के बाद उनकी वैल्यू डालें। जिस तरह 1660 super मेरा थर्ड नंबर पर था तो मैंने उसकी वैल्यू थर्ड नंबर पर डाली है। तो इस तरह से आप इसकी सेटिंग्स को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं miner के लिए। और यहाँ पर डालने से मैं आफ्टर बर्नर के बजाय इसको प्रेफर इसलिए करता हूँ कि miner से ईजिली ये सारी सेटिंग्स अप्लाई हो जाती हैं स्टार्टअप पर ही miner के। और जो नेक्स्ट मेरे पास सेटिंग है वो कोर क्लॉक है, जो मैंने आपको जिस तरह से बताया कि एनवीडिया के जी पी यूज़ बेहतर परफॉर्म करते हैं अगर उनकी कोर क्लॉक को अंडर क्लॉक कर दिया जाए। तो R T X thirty seventy के लिए मैं जो वैल्यू यूज़ करता हूँ वो माइनस फाइव ज़ीरो टू यूज़ करता हूँ। और जो मेरे पास 1660 super है उसके लिए उसको मैं अंडर क्लॉक नहीं करता क्योंकि उसकी ज़रूरत नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट आती है हमारे पास मेमोरी क्लॉक। तो जो मेरे पास मेमोरी क्लॉक है उसको मैं ओवर क्लॉक करूँगा इसमें। तो R T X thirty seventy जो है उसमें मैं प्लस इलेवन हंड्रेड यूज़ करूँगा। इससे मेरे पास सिक्सटी हंड्रेड का हैश रेट आता है, आप इसको सिक्सटी का हैश रेट आता है, आप इसको बढ़ा सकते हैं मज़ीद ट्वेल्व हंड्रेड पर और सिक्सटी वन सिक्सटी टू तक भी जा सकते हैं, पर वो समटाइम्स अनस्टेबल होता है और आपको कुछ इनकरेक्ट शेयर्स मिलते हैं। फिर आप पावर लिमिट को थोड़ा कम कर सकते हैं। लेकिन जो मैं यहाँ पर सेटिंग्स कर रहा हूँ ये बिल्कुल स्टेबल सेटिंग्स हैं और इसमें आपको किसी किस्म का कोई इनकरेक्ट शेयर नहीं मिलेगा, जी पी बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो 1660 super की मेरे पास मेमोरी क्लॉक है उसको मैंने माइनस फाइव ज़ीरो टू किया है, क्योंकि ये हर जी पी यू की अपनी सेटिंग्स होती हैं और वो अपनी सेटिंग्स के हिसाब से अच्छा परफॉर्म करते हैं। तो जो मुझे बेस्ट सेटिंग्स 1660 super की लगी हैं, जो मुझे बेस्ट परफॉर्मेंस देती हैं, वो ये है कि मैं उसकी मेमोरी क्लॉक को भी थोड़ा सा अंडर क्लॉक करूँ। तो इसके बाद अगर आप लोगों के पास ए एम डी के जी पी यूज़ है तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा कि आप यहाँ पर दो कमांड्स और ऐड करें, जो कि हैं आर एक्स बूस्ट और इसको आप वन कर सकते हैं और इसके साथ स्ट्रैप्स को आप वन कर सकते हैं। तो ये दो कमांड जो हैं ये मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ए एम डी के जी पी यूज़ के साथ यूज़ करें। चूँकि मैं एनवीडिया के जी पी यूज़ यूज़ कर रहा हूँ तो मैं इनको नहीं यूज़ करूँगा। तो ये मेरी एनवीडिया जी पी यूज़ की सेटिंग्स हैं। अगर आप ये वैल्यूज़ नोट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। जो पहली दो वैल्यूज़ हैं वो Rtx 3070 के लिए हैं और जो थर्ड नंबर वाली वैल्यूज़ हैं वो 1660 super के लिए हैं। तो ये, अ, बिल्कुल स्टेबल सेटिंग्स हैं, बगैर किसी इनकरेक्ट शेयर्स के बहुत अच्छा जी पी यूज़ परफॉर्म करते हैं। अब हम आगे देखें तो इन सारी कमांड्स के आप मतलब पढ़ना चाहें तो आप रीडमी में पढ़ सकते हैं, पर चूँकि वीडियो मैं इतनी लंबी नहीं कर सकता, मैं आगे, अ, जो ज़रूरी कमांड्स हैं उसमें जा सकता हूँ। तो, अ, यहाँ पर आप एक कमांड डालें फ़ैन मिन, और यहाँ पर आप, मैं सजेस्ट करूँगा आप इसकी वैल्यू हाई रखें, क्योंकि फैंस तो आप इजीली अली एक्सप्रेस से रिप्लेस कर सकते हैं अगर इनकेस आपका फ़ैन ख़राब हो जाता है, लेकिन जीपीयू आपको पता है कि वो सस्ता रिप्लेस नहीं होता, तो इसकी वैल्यू आप जितनी हाई रख सकते हैं वो रखें, बेहतर होगा। हाँ, थोड़ा सा नॉइज़ी हो जाएगा, बट माइनिंग मशीन है तो नॉइज़ी होना उसका बनता है। तो ये वैल्यूज़ हैं कुछ ज़रूरी। उसके बाद यहाँ पर इसके शुरू में मैं एक वैल्यू डालता हूँ, वो वैल्यू, अ, का जो मकसद है वो मैं अभी आपको बताता हूँ थोड़ी देर में। सबसे पहले आप वो वैल्यू देख लें, वही है कमांड हमारे पास time out space slash T space sixty, और इसको मैं बाकी कमांड से ऊपर रखूँगा। अब इस कमांड का मकसद जो है वो ये है कि जब स्टार्टअप में miner ऑटो स्टार्ट हो तो वो 60 सेकंड्स के डिले से स्टार्ट हो, ताकि विंडोज़ जो है वो अपने ड्राइवर्स फुल लोड कर ले, जी पी यूज़ के ड्राइवर्स लोड हो जाएं और miner में कोई प्रॉब्लम ना आए, कोई एरर ना आए। तो ये थी हमारी miner की सेटिंग्स, इनको मैंने सेव कर लिया है। अब हम आगे चलते हैं और इसको हम स्टार्टअप में डालते हैं। तो स्टार्टअप के लिए मैं आपको बताऊंगा, आप विंडोज़ प्लस आर दबाएं और रन को खोलें और इस रन में आप टाइप करें शेल कोलन स्टार्टअप। तो जब आप ये कमांड डालेंगे तो आपके पास ये एक फ़ोल्डर खुल जाएगा और जो बैट फाइल हमने अभी रेडी की है जिसके अंदर हमने सारी कमांड्स डाली हैं, आप इसको कॉपी कर लें और इस शेल स्टार्टअप वाले फोल्डर में आप इसका शॉर्टकट पेस्ट कर दें। इससे जब भी विंडो स्टार्ट होगी तो आपका जो miner है वो ऑटो स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन एक ज़रूरी बात वो ये है कि ये जो कमांड्स हमने यहाँ पर डाली हैं इस miner की सेटिंग्स में, जब तक एडमिनिस्ट्रेटर से miner ऑन ना हो, रन एज एडमिन ना करें हम miner को, तब तक ये सेटिंग्स अप्लाई नहीं होंगी और वो डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स पे चलेगा, जिसमें वो इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा कंज्यूम करेगा और हैश रेट उसका बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपना, आपका जो miner है यहाँ पर ये वाला, इसको आप प्रॉपर्टीज़ में जाएं, इसकी कंपेटिबिलिटी में जाएं और इसको run this program as and admin कर दें और change settings for all users करके आप इसको रन एज एडमिन को कर दें और अप्लाई कर दें।
इस तरह से। तो अब जब भी पीसी आपका स्टार्ट होगा, स्टार्टअप से ये फाइल ऑन हो जाएगी और ये as an admin file on हो जाएगी। अब यहाँ पर एक और इशू आता है, वो इशू ये है कि जब भी हम किसी चीज़ को रन एज एडमिन करते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं एक एप्लीकेशन को रन एज एडमिन करूँ, अगर इसी की मिसाल ले लेते हैं, तो ये देखें हमारे पास इस तरह का एक प्रॉम्प्ट आता है, जब तक हम इसको येस ना करें तो वो ऑन नहीं होता। तो इससे हम इसको बाईपास करने के लिए एक और सेटिंग्स करेंगे, जिसके लिए हम यहाँ पर लिखेंगे चेंज यूज़र, ये देखें change user account control settings, इसमें जाकर आप इसको नेवर नोटिफाई पे करके ओके कर दें। तो अब आप किसी भी चीज़ को रन एज एडमिन करेंगे तो वो आपसे पहले उसकी परमिशन नहीं मांगेगा, आपको वो प्रॉम्प्ट नहीं शो होगा। इसकी मिसाल आप इस तरह से ले सकते हैं कि मैं आपको इसको रन, रन एज एडमिन करके दिखाता हूँ और ये देखें कि ये सिंपली ऑन हो गया है और इसने हमसे कोई प्रॉम्प्ट नहीं मांगा इस बार। तो ये थी हमारी माइनस की सेटिंग। अब मैं आपको इसको रीस्टार्ट करके जो मेरी माइनिंग मशीन है मैं उस पर आपको रीस्टार्ट करके तो दिखाता हूँ कि इन सेटिंग्स के बाद किस तरह से ये miner फ्लॉलेस वर्क करता है। और एक चीज़ मैं आपको और दिखाना चाहता हूँ वो ये है कि ये जो हमारा एड्रेस है, जब आप माइनिंग सेटअप ऑन करेंगे और टू माइनस डॉट कॉम की वेबसाइट पर जाएंगे तो यहाँ पर वो वॉलेट आप पेस्ट करेंगे और सर्च करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी जिसमें आपके पास आ रहा होगा कि आपने कितना इथीरियम माइन किया है। यहाँ पर एक सेटिंग और ज़रूरी है, तो इन सब की डिटेल में मैं नहीं जाऊँगा ये वैल्यूज़ क्या हैं, और आपको यहाँ से अकाउंट सेटिंग्स में जाना है और आपको यहाँ पर आईपी पेस्ट करना है और आपको मिनिमम पे आउट वैल्यू सेट करनी है जितनी आपको सूट करती है। मैं रिकमेंड करता हूँ ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव, क्योंकि यहाँ पर जितनी भी आप पे आउट वैल्यू रखेंगे वो उस पर थ्री डॉलर की आपको फ़ीस लगेगी यहाँ से आपके वॉलेट में ट्रांस करने, ट्रांसफ़र करने में, जो कि बाइनांस है जहाँ पर आप इस इथीरियम को सेल कर सकते हैं। तो मैं सजेस्ट करूँगा आप इस वैल्यू को थोड़ा हाई रखें, ये ना हो कि आप की तीन डॉलर की जो फ़ीस है वो आपके माइंड इथीरियम से ज़्यादा हो। तो यहाँ पर आईपी प्लेस करने के लिए सिंपली आप माई I P dot com पर जाएँ और यहाँ पर आपको आपका आईपी शो हो जाएगा। आपको किसी कमांड प्रॉम्प्ट वगैरह में जाने की ज़रूरत नहीं है। Simple my I P dot com पर जाएँ, यहाँ से अपना आईपी एड्रेस कॉपी करें और यहाँ पर पेस्ट करें। तो इसको सेटिंग्स को यहाँ पर करके जितना आप इथीरियम का पे आउट रखना चाहते हैं तो सेव कर दें। तो ये थी हमारी miner की सेटिंग्स। अब हम, मैं आपको इस miner को रन करके दिखाता हूँ।
सो, यहाँ मैं एक चीज़ और ऐड करना चाहता हूँ, वो ये है कि आप अपनी बायोस सेटिंग्स में जाएं, पीसी की पीसी को रीस्टार्ट करें, डिलीट या F2 के बटन से आप बायोस सेटिंग्स में एंटर होंगे। यहाँ पर आप एडवांस में जाएं और यहाँ पर आपको एडवांस पावर मैनेजमेंट की सेटिंग्स मिलेंगी। इसमें जाकर आप यहाँ से एसी पावर लॉस को पावर ऑन पर कर दें ताकि जब आपकी लाइट जाए या जैसे ही आपके कंप्यूटर को लाइट का कनेक्शन मिले, जो करंट है वो मिले, तो पीसी ऑटोमेटिकली ऑन हो जाए और आपकी विंडोज़ ऑटोमेटिकली ऑन होके आपकी माइनिंग स्टार्ट हो जाए। और आप विंडोज़ को इसलिए कोई पासवर्ड वगैरह ना लगाएं ताकि ऑटोमेटिकली जब आपका पीसी ऑन हो तो आपकी माइनिंग खुद ही स्टार्ट हो जाए। तो अब मैंने सिस्टम को रीस्टार्ट किया है और अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि किस तरह से विंडोज़ के स्टार्टअप होने के बाद ऑटोमेटिकली हमारा miner ऑन हो जाएगा और वो miner जो है ऑटोमेटिकली सेटिंग्स को अप्लाई करेगा जो हमने कमांड्स डाली थी इसके अंदर जीपीयू की सेटिंग्स की, और वो खुद ही ऑटोमेटिकली माइनिंग स्टार्ट करेगा। तो इस mining rig में मेरे पास स्क्रीन रिकॉर्डर नहीं था तो मैं कैमरा से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर खुद ही एक कमांड प्रॉम्प्ट ऑन हो गया है और यहाँ पर हमारे पास टाइमिंग आ गई है। अगर आपको याद हो तो 60 सेकंड्स का हमने टाइम आउट डाला था, 60 सेकंड्स का डिले डाला था ताकि ड्राइवर्स ऑन हो जाए। लेकिन अगर आप कोई की प्रेस कर दें तो वो टाइम जो है वो स्किप हो जाता है और हमारी माइनिंग स्टार्ट हो जाती है। तो मैंने वो माइनिंग वो टाइम स्किप करके माइनिंग स्टार्ट कर दी है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है हमारी माइनिंग ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो गई है। और अगर आप यहाँ पर देख सकें तो सेटिंग्स भी अप्लाई हो चुकी हैं। अब यहाँ पर डैग फाइल लोड हो रही है, जिसके होने के बाद हमें यहाँ पर हमारे हैश रेट्स शो हो जाएंगे। तीनों जी पी यूज़ के पहले दो जो थे हमारे पास वो R T X thirty seventies हैं और जो थर्ड जी पी यू है वो हमारे पास G T X sixteen sixty super है। और यहाँ पर अब डैग फाइल लोड हो चुकी है और आप देख सकते हैं हमारे पास हैश रेट्स आ गए हैं जो कि थर्टी सेवेंटीज़ की थर्टी सेवेंटीज़ के सिक्सटी पॉइंट फाइव हैं और G T X sixteen sixty super का थर्टी वन पॉइंट सिक्स हमारे पास ऑलमोस्ट थर्टी वन पॉइंट सेवन हमारे पास हैश रेट आ रहा है जो कि बेहतरीन है। तो हमारा miner कंप्लीट सेटअप हो चुका है।
तो गाइज़ ये थी हमारी आज की वीडियो mining rig बनाने की। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आप लोगों के कुछ और क्वेश्चंस हैं इस बारे में तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा को आंसर कर सकूं। तो आज की हमारी ये वीडियो थी, मैं कोशिश करूंगा कि इस तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों के लिए लाना शुरू करूं। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।